नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की डेट में एक क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि अब हमें मार्केट में जो है वो एच जे टी पैनल देखने को मिल रहा है और ये जो solar panel है ये topcon टेक्नोलॉजी से ज़्यादा बेटर solar panel है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक तरीके से कंपैरिजन करके बताने वाला हूँ कि जो हमारा H J T hetero junction panel है या जो N type TOPCon technology panel है, इनमें मेन और बेसिक डिफरेंस क्या है। क्योंकि आप यूट्यूब पर देखेंगे तो बहुत लंबी लंबी बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं और जिनका सच्चाई से कोसों दूर तक का कोई सामना नहीं होता है। तो अगर आप एक बिल्कुल रियल ट्रुथ जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हर एक चीज़, हर एक पॉइंट पर मैं आपको बताऊंगा दोनों का डिफरेंस, जिससे आपकी जानकारी बढ़ेगी। ये मेरी 100% गारंटी है और अगली बार आपको कोई बेकार की बातों में उलझा नहीं पाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस चैनल वीडियो की। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइबर्स के मामले में हम लोग सबसे पीछे हैं, जबकि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ऑथेंटिक नॉलेज ही सर्व करूँ। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो डेफिनेटली लाइक करिएगा। तो बात करते हैं topcon की और HJT solar panel के दोनों के जो बेसिक अंतर हैं उनके बारे में। सबसे पहले किसी भी solar panel का जो आउटपुट जनरेशन होता है, वो आउटपुट जनरेशन देखा जाता है कि वो solar panel हमारा कितने परसेंट की इफिशियंसी रखता है। तो अगर हम लोग topcon टेक्नोलॉजी 2024 के solar panel की इफिशियंसी की बात करें तो ये हमारा 21% इफिशियंट है। और वहीं अगर हम लोग मोनोपर की बात करते हैं वो 20% इफिशियंसी थी। पर जो अब आपको H J T hetero junction solar panel देखने को मिलेगा मार्केट में, वो मिलेगा 22.3% इफिशियंसी के साथ। और यही इफिशियंसी, ये जो डिफरेंस है, ये काफ़ी बड़ा डिफरेंस क्रिएट करने का काम करती है। And second thing is that कि क्या मेन डिफरेंस है इसके अलावा इन topcon और HJT solar panel में। दोस्तों आप सभी लोगों ने हाफ कट और solar panel का कॉन्सेप्ट सुना है, जिसमें हम लोग एक solar सेल होती है उसको कट कर देते हैं, और जो आपको हमारे मोनो पर्क की solar panel में भी देखने को मिल रही थी और मोनो पर्क के जो topcon टेक्नोलॉजी का solar panel है उसमें भी देखने को मिल रही थी। पर जो एच जे टी का पैनल है इसमें आपको पूरी कंप्लीट सेल देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपको कोई कटी हुई सेल नहीं देखने को मिलेगी। ये एक सबसे बेस्ट चीज़ आपको HJT solar panel में देखने को मिल जाएगी। उसके साथ ही एक जो और मेजर डिफरेंस है नंबर तीन का, और आई थिंक अगर आपको ये चीज़ें बहुत ऑथेंटिक लग रही हैं और मैं रियल डाटा ही आपके सामने सर्व कर रहा हूँ, तो अगर वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो ज़रूर लाइक कर दें। दोस्तों तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि क्या एक्चुअल और डिफरेंस है, तो दो पॉइंट तो हो गए। तीसरे पॉइंट की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो पॉइंट है इसका कि जो इसका बाईफेशियल रेट है। अब बाईफेशियल रेट क्या होता है उसके बारे में समझ लेते हैं।
बाईफेशियल रेट वो रेट होता है जैसे मान लीजिए जो हमारी सनलाइट solar panel के ऊपर पड़ी जाके, तो बाईफेशियल solar panel तो आप लोग जानते हो कि जो दोनों साइड से हमारी एनर्जी को प्रोड्यूस करता है या एनर्जी को बनाता है, और कुछ सनलाइट हमारी सरफेस पे पड़ी जाके उसके बाद वो रिफ्लेक्ट होकर उसने पीछे से एनर्जी को जनरेट किया। तो यहाँ पर जब हम लोग इन दोनों का डिफरेंस देखते हैं तो जो topcon टोल solar panel का बाईफेशियल का रेटिंग है वो है 70%, मतलब जो रिफ्लेक्शन होगा उसका 70% ये रेट है बाईफेशियल का। बट topcon टेक्नोलॉजी के अंतर्गत, सॉरी आपको HJT टेक्नोलॉजी के अंतर्गत 95% का बाईफेशियल रेट देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है और आपको बहुत जल्द मार्केट में ये HJT पैनल भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक मेजर डिफरेंस और है फ्लेक्सिबिलिटी को लेकर। फ्लेक्सिबिलिटी को लेकर कि जो हमारा topcon solar panel है, इसका जो solar सेल है वो उतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं है जितना ज़्यादा हमारा HJT solar panel है। अब क्वेश्चन आएगा कि ये हमें फ़ायदा कहाँ पर देगा, तो फ़ायदा दोस्तों ये हमें देगा उस कंडीशन में जैसे जब हम लोग solar panels को मूव करते हैं या इधर उधर ले जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हमारे solar panel में के अंदर माइक्रो क्रैक्स, ग्लास में भी माइक्रो क्रैक्स आते हैं और solar सेल्स में भी माइक्रो क्रैक्स आते हैं, जिससे जो आउटपुट होता है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। पर HJT की जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी हायर है कंपेयर टू मोनोपर्क हो या topcon टेक्नोलॉजी का पैनल हो। तो यहाँ पर आपको माइक्रो क्रैक्स के जो चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलते हैं। अब एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो आपको परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन में देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर मैंने topcon के सामने 6 यूनिट लिखा है और वहीं HJT के सामने 8 यूनिट लिखा है। अब इसको समझ लेते हैं ये कैसे काम करता है। इसको समझने के लिए हमें एक सिंपल सा ग्राफ बनाना होगा। इस ग्राफ के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों थोड़ा सा ग्राफ अलग टाइप का बना है, तो तभी आपको समझाने के लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा जिससे आपका कॉन्सेप्ट मेन क्लियर होना चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर कोई solar panel है उसकी जो आइडियल कंडीशन है जहां पर वो 100% अच्छी परफॉर्मेंस करेगा, तो वो आइडियल कंडीशन होती है solar panel की 25 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर तापमान इससे ज़्यादा बढ़ता है तो क्या होता है, ये जो आप ऊपर वाली लाइन देख रहे हैं ये HJT पैनल के सिंबल के लिए है और नीचे वाली हमारी topcon टेक्नोलॉजी के लिए है। तो जब मान लीजिए टेम्परेचर इसका बढ़ा, अब टेम्परेचर 25 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, क्योंकि जैसे जैसे दोपहर बढ़ती जाएगी वैसे वैसे टेम्परेचर इसका जो प्रोडक्शन है वो कम होता जाएगा। जो अभी तक हमारे पास मोनोपर्क या topcon टेक्नोलॉजी का पैनल था, 45 डिग्री सेंटीग्रेड के आने पर करीब 93% तक इसकी इफिशियंसी या परफॉर्मेंस आ जाती थी। पर topcon solar panel, sorry HJT solar panel की जो परफॉर्मेंस है वो 95.2% रहने वाली है, मतलब यहाँ पर आपको 2% से ज़्यादा का आउटपुट देखने को ज़्यादा मिलेगा। और वहीं जैसे टेम्परेचर और बढ़ा, आप टेम्परेचर 60 डिग्री या 60 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, तो जो topcon टेक्नोलॉजी है वो 86.4 परसेंट की इफिशियंसी पर आ गई। वहीं जो HJT पैनल है उसकी इफिशियंसी अब भी 90.4 परसेंट रही। तो अगर आप ग्राफ में टेम्परेचर के हिसाब से चेंजमेंट देखते जाएँगे तो यहाँ पर आपको एक बड़ा अंतर देखने को मिलता रहेगा, क्योंकि solar panel में एक परसेंट की इफिशियंसी भी बहुत मैटर करती है। और वही सेम चीज़ आपका जो टेम्परेचर से आउटकम या यूनिट जनरेशन रिड्यूस होता है उसमें हम लोगों ने कहीं ना कहीं एक अच्छी महारत हासिल कर ली है। और यही अगर टेम्परेचर 60 से पचासी डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, अब लोग कहेंगे पचासी डिग्री सेंटीग्रेड कैसे हो सकता है? तो दोस्तों ऐसे हो सकता है कि जैसे आपका सनलाइट में solar panel लगा हुआ है तो धीरे धीरे solar panel हीट अपने पास स्टोर करता रहता है और एक टाइम आता है कि जब आपका solar panel इस लेवल पर पहुंच जाता है तो अगर आपने HJT पैनल का उपयोग किया है और पचासी डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पहुंच गया है तो आपका जो उसका आउटपुट है वो 85.6 परसेंट इफिशिएंट रहेगा आउटपुट के मामले में। और वहीं अगर मोनोपर्क पैनल था तो वो रहेगा हमारा 79.6। तो अब आपको ये थोड़ा सा ग्राफ हौच पौच हो गया है, पर अगर आपने सही से समझा है तो मैंने हर एक चीज़ यहाँ पर एक्सप्लेन की है कि टेम्परेचर गिरने के साथ जो अभी तक हमारा आउटकम में रिडक्शन होता था वो हमें HJT में उतना रिडक्शन देखने को नहीं मिलेगा, जो कि एक बेस्ट थिंग होने वाली है। और HJT पैनल जो है हमारा वो आउटपुट के मामले में करीब आठ यूनिट तक टच करता है परफॉर्मेंस और यूनिट जनरेशन के मामले में। इसके बाद अब बात करते हैं डिग्रेडेशन रेट की, जो कि topcon के ऊपर आपको बहुत चिल्ला चिल्ला के सब बताते हैं, इंक्लूडिंग मैं भी बताता हूँ, मैं क्यों बोलूँ कि नहीं बताता कि इसका डिग्रेडेशन रेट कम है मोनोपर्क solar panel से। पर जब आप HJT का सुनेंगे तो अब आप और सॉफ्ट हो जाने वाले हैं। वो कैसे हो जाने वाले हैं तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों जब अगर हम डिग्रेडेशन की बात करें तो अभी हमारे पास जो topcon टेक्नोलॉजी का solar panel है वो एक साल में अगर उसका डिग्रेडेशन रेट देखें तो टोटल पैनल का टू परसेंट यहाँ पर हमें आउटपुट कम देखने को मिलता है। पर वहीं अगर HJT पैनल की बात करते हैं तो जो इसका डिग्रेडेशन रेट है, जहां एक साल में ये दो परसेंट डिग्रेडेट हो रहा है, वहीं पर ये सिर्फ एक परसेंट डिग्रेडेट होगा। मतलब आपको जो इसकी लाइफ है वो topcon solar panel से ज़्यादा ही मिलेगी। अभी जो HJT पे वारंटी मिल रही है वो मिलती तो तीस साल की है, बट परफॉर्मेंस के मामले में और आउटकम के मामले में काफ़ी ज़्यादा अच्छा और बेस्ट परफॉर्मिंग रहने वाला है। इसके साथ ही अगर लो लाइट कंडीशन है तो लो लाइट कंडीशन में भी ये topcon टेक्नोलॉजी से अच्छा परफॉर्म करेगा हमारा HJT पैनल। तो ये वो मेन मेन पॉइंट्स हैं जिनको आपको अगर समझ जाते हैं तो जो लोग अफवाहें उड़ाते रहते हैं, जो बातें बताते रहते हैं, उन चीज़ों से आप बचे हुए रहते हैं। अब एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि हमारा जो topcon टेक्नोलॉजी का पैनल है वो हमें ईजिली 575 वाट में मिल जाता है, जो आप ईजिली देख रहे हैं इस समय ऑन ग्रिड के अंतर्गत भी ये सिस्टम इंस्टॉल किए जा रहे हैं। पर जो हमारा एच जे टी पैनल है, इसके वाटेज की बात करें तो ये आपको 650 वाट से लेकर 710 वाट तक का एक solar panel आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब एक solar panel अप्रॉक्सीमेटली आपका जो आज की डेट में एक किलो वाट का solar panel यूनिट जनरेशन कर रहा है, वो solar panel आपका ये अकेले solar panel उससे बराबर या उसके नियर अबाउट आसपास ही जनरेशन करता हुआ देखने को मिलेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि प्राइसिंग क्या रहेगी, क्योंकि वर्ल्ड वाइड मार्केट में देखें तो आपको एच जे टी पैनल मिल जाता है, topcon पैनल हमें इंडिया में भी मिलता है, पर इंडिया के अंतर्गत एच जे टी में अभी नहीं मिलता है। तो अगर हम प्राइसेस की बात करें तो दोस्तों आज की डेट में अगर हम लोग topcon देखें तो बाईस रुपये पर वाट के हिसाब से आपको topcon solar panel देखने को मिल रहा है। जो एच जे टी पैनल जब आपको मार्केट में देखने को मिलेगा तो आपको ये एच जे टी पैनल 22 से 25 रुपये पर वाट के बीच ही देखने को मिलेगा। इससे ज़्यादा इसके प्राइस जाने की उम्मीद कम है। हाँ, स्टार्टिंग में इसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स लगाने के टाइम जैसे भी topcon है, कहने को तो तेईस रुपये और बाईस रुपये पर वाट में आपको मिल जाता है, पर कंपटीशन और डिमांड इतनी ज़्यादा है कि आप पच्चीस और अट्ठाईस रुपये लेकर चलते हैं ना, तब भी आपको topcon टेक्नोलॉजी का पैनल नहीं मिल पाता है। तो जब तक नीड के हिसाब से प्राइजेस डिसाइड होते हैं, पर एक्चुअल कॉस्टिंग बाईस से पच्चीस रुपये के बीच ही आपको देखने को मिलेगी, इससे ज़्यादा उम्मीद कम है। और दूसरी चीज़ कि अब आपको नंबर ऑफ, जैसे आप दो किलो वाट का सिस्टम लगाते थे तो वहाँ पर हमें इसके कम से कम चार पैनल चाहिए थे, तो यहाँ पर नंबर ऑफ पैनल्स कम हो जाएंगे, नंबर ऑफ स्ट्रक्चर की कॉस्टिंग कम हो जाएगी। और वीओसी की बात करें तो वीओसी जो लोग पूछते हैं ना कि वीओसी में कितना डिफरेंस आएगा, तो, तो वीओसी में आपको कुछ खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। पॉइंट्स में वीओसी अप डाउन हो सकती है, पर इससे ज़्यादा वीओसी नहीं होगा, क्योंकि अगर वीओसी में चेंज हो जाएगा तो ऐसी कंडीशन में जो मैन्युफैक्चरर है उनको कहीं ना कहीं बहुत बड़ा लॉसेस भी देखने को मिलेगा। उसका रीजन ये है कि अब जो जिनके पास एग्जिस्टिंग इन्वर्टर्स हैं वो अगर अपग्रेड करना चाहते हैं, इन दैट कंडीशन उन्हें होल सिस्टम अपना बदलना पड़ेगा। तो उस होल सिस्टम की कॉस्टिंग को ना चेंज करके कस्टमर नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करें, इस वजह से वीओसी में आपको ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा। आई होप आपको जो एच जे टी पैनल के रिगार्डिंग जो भी मेन मेन पॉइंट्स थे वो मैंने सभी पॉइंट्स आपके सामने क्लियर कर दिए। अब मैं आशा करता हूं कि आपको ये नॉलेज पसंद आई होगी। अगर पसंद आई थी तो अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि नंबर ऑफ सब्सक्राइबर अपने चैनल पर बहुत ज़्यादा कम है और ऑथेंटिक नॉलेज देने के बावजूद भी अगर सब्सक्राइबर ना बढ़े तो दोस्तों अब इसको हम लोग क्या कह सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेटेड इन्फॉर्मेशन के साथ, जिससे आपकी नॉलेज हंड्रेड परसेंट बढ़ सके।